आईए करते हैं exercise 3.5 के question number 2 का second part जिस जो की हम इस प्रकार है कि for which value of k will the following pair of linear equations have no solution k के किस्मान के लिए निमन रखिंग समीकरणों के यूगम का कोई हल नहीं है तो यहाँ पर आपको दो equation दे रखी है 3x plus y equal to 1 और 2k minus 1 into x plus में k minus 1 into y equal to 2k plus 1 तो यहाँ पर देखिए x का पाहले वाली equation में x का गुणान के यानि के coefficient a1 3 है और y का coefficient b1 जो है वो 1 है और constant term जो है वो minus k1 है इसी तरह से second वाली term में a2 जो है x का coefficient 2 के minus 1 और y का coefficient b2 के minus 1 और constant term minus k bracket में k plus 1 हुए और जैसा कि हमें आया कि कोई हल नहीं यानि के no solution की condition निकाल नहीं है तो no solution तब होगा जब दोनों line ने parallel होती है और parallel होने या no condition का इस तरह से है कि जब कभी भी एक दूसरे को touch नहीं करेंगी parallel line कभी एक दूसरे को intersect नहीं करती इसलिए कोई solution नहीं होता उसकी condition यह है कि a1 upon me a2 बराबर है b1 upon me b2 not equal to c1 upon me c2 तो यहाँ पर a1 जो है वो हमारा 3 है तो a1 की जगा हमने 3 रखा और a2 की जगा 2 के minus 1 रखते हैं b1 की जगा हमने क्या रखा 1 और b2 की जगा के minus 1 इसी तरह से c1 की जगा minus के 1 और c2 की जगा bracket में 2 के plus 1 का negative रख देंगे तो यहाँ पर देखिए minus से minus cancel हो जाएगा और हमारे पास जो है अब इस तरह से यह minus minus cancel कर दिया तो नया जो relation आया वो 3 upon me 2k minus 1 is equal to 1 upon me k minus 1 not equal to 1 upon me 2k plus 1 यह आता है तो इसको not equal to कर देंगे तो अब हम first 2 जो है लेंगे क्योंकि अगर third वाला लेते हैं तो not equal to आएगा हमें तो equal to निकालना है तो taking first two terms तो इसमें जो है आपके पास इनको together लेंगे यानि के कट्था दोनों term को लेंगे पहले दो युगमों को लेंगे तो हमारे पास आएगा 3 upon me 2k minus 1 equal to 1 upon me k minus 1 तो इनको cross multiply करेंगे तो 3k minus 1 से multiply होके 3k minus 3 हो जाएगा और 2k minus 1 1 से multiply होके 2k minus 1 हो जाएगा अब right side का जो 2k है उसे left side में ले जाएगे तो minus के 2k हो जाएगा और minus के 3 जो है वो right side में आएगे तो plus के 3 हो जाएगे तो इस तरह 3k minus 2k के के हो जाएगा और 3 minus 1 2k equal हो जाएगा तो k की value आई 2 तो में आपको यह video समझ में आ गया पसंद आए तो मेरे चैनल दमैस गुरुदेव को like subscribe जूरू करें